मेरी अत्ती प्रियूं क्या आप बले चंगाई के साथ है ये शुम्मसी आपसे प्रति दिन बातें करता है और प्रति दिन प्रभु आंसिसें देता है प्रभु से आसिस को प्राप्त करने के लिए प्रति दिन प्रातना करना वचन पर अदियन करना है उस वचन को गोशना करने के द्वारा ही आसिस को आप प्राप्त कर सकते हैं आज परमेश्यर वादा करता है एर्मिया 24 अद्धिहाई का सात्वा वचन में मैं उनका ऐसा मन कर दूँगा कि वे मुझे जानेंगे कि मैं यहोवा हूँ यह सुन्दर प्रभु का वादा है जब परमेश्यर को आम जानेंगे परमेश्यर के प्रती बुद्धिया और ज्यान देंगे वो ही अमें आसिस है प्रभु को जितना आप जानेंगे उतने ही आपका जीवन में आसिस को आप प्राप्त कर सकते हैं जितने भी आप बुद्धी जीवी वो सकते हैं ज्यान को प्राप्त कर सकते हैं लेकिन हमारे सिस्टिक करता परमीशर कोन है इसके प्रती जानकारी नहीं तो आपका जिन्दगी जीना बहुत बिकार है अमारी सिस्टिक करता कौन है इसको आप जब जानते हैं जब आपके पूरे जानकारी हो जाएगी वैसे ही वो आसिस को भी प्राप्त कर सकते हैं उसी के द्वारा सचा आसिस को आप प्राप्त करेंगे यहवा का बाय मानना बुद्धी का मुलसरोता है तो परमेई इश्वर को किस प्रकार हमें जानना है जब मैं लड़का के रूप में ता मेरे परिवार वालों ने बहुत सारे बगवान के बारे में मुझे परिछे कराया एक एक नए नए गाओं में जाने से नए नए देवताओं को हमें बताते थे और पुरानी पुरानी कहानियों को भी जो बगवान के परती कहानी उसको बोलके मुझे बक्ती में पालन पोशिण करने के लिए मेरी दादी मा कोसिस की उसका परिणाम में किया हुआ बहुत सारे बगवान का बारे में जानने के चलते किसी बगवान के प्रती हमने फोकस नहीं किया यही सही बगवान यही हो सकते मेरी दादी मा मुझे समझाने के लिए बहुत कोशिस करती थी उन दिनों में, गाओं में, रात में बहुत पूजा पाट उता था कहानियां गीत को माद्यम से बच्चों को वो समझाते थे उस प्रकार की जब गीत की सभाव होती थी मेरी दादी मां सारी बातों में ले जाती थी मेरे अंदर एक प्यासता किसी ने किसी डंग से बगवान को में मिलना है डूंडना है लेकिन मुझे सही उतर नहीं मिल पाया मैं बहुत निराश हो गया क्योंकि सारी बातों के लिए एक अलग-अलग बगवान ने किसी बगवान साधी किया है कोई बगवान साधी नहीं किया है किसी बगवान को संतान है किसी बगवान को संतान नहीं है किसी बगवान ने लड़ता है कोई बगवान लड़ता नहीं है इस प्रकार उस बगवान का बार में ही मेरे अंदर तोड़ा गड़बड़ी होने लगा क्योंकि मैं कौन बगवान को माने करके मुझे बिलकुल पता नहीं ही चला लेकिन मेरे चौदा उमर में जब मैं बिमार था उस वक्त प्रभु येश्यु ने मुझे डूंड कर आया जहां पर मैं जानने लगा जिहां यही सचे परमेशर है आकाश और फृतिविका सरजनार परमेशर यही वो सक्ता करके मैं प्रभु को जानने लगा और मुझे महसूस वा येश्यु मसी मेरा साथ रहता है और दुनिया का सिस्टी करता है बहुती प्रेम करता है मेरे दिल मे वो वास करने वाला है प्रबु क्या कहता मैं ऐसे हिर्दय को उनको दूंगा वो मुझे यहोवा जान लेंगे प्रबु ने ऐसे मन को मुझे दिया था परमेश्यर को सही तरिके से पैचानने के लिए परमेश्यर ने मुझे अनग्रह को दिया मैं परमेश्यर को बिल्कुल धन यही मेरे जीवन की सबसे बड़े आसिस के रूप में मैसूस करता हूँ। क्या परमेश्वर को जान ली है। सच्चे परमेश्वर जो आकाश और पृतिवी का सुर्जनहार परमेश्वर कौन है। सिस्टी करता कौन है। किसने इस दुनिया को बनाया है। क्या इसको आपने जाना है। जी हाँ सच्चा परमेश्वर को जानना ही सबसे बड़े आसिस है। आज उसको जानना है अमारा परमेश्वर कौन है। आज भी वो परमेश्वर जीवित है। उसे विस्वास के साथ मैंने पकड़ लिया। आज उसको मैं मिर्सूस करता हूँ, आज प्रबु आपसे कहना चाहता है, परमीशर आज वादा करता है, मैं ऐसे हिर्दय को उनको दूंगा, वे जान लेंगे मैं ही यहोवा हूँ, तो क्या आप ऐसे असिस को प्राप्त करने के लिए चाहते हैं, जी हां, अम प्रातना हे परमीशर तू ही परमीशर करके जानने के हिर्दय को आज हमें दे, मैं पैचान लोंगा प्रबु तू सचे आवज जीवीत और सरजनहार सिस्टी परमीशवर है, ये शुक के नाम में मानते हैं, आमें, आमें